गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel IndiaOldDays में आपका स्वागत करती हूँ। देखिएगा स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में उत्तर वैदिक काल के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, जो आपका वैदिक काल है उसके बारे में हमने जैसे ऋग्वैदिक काल और वैदिक काल दोनों के बारे में हमने अच्छे से पढ़ लिया है, देख लिया है। और मैं आपको यहाँ पे थोड़ा सा वैदिक काल के बारे में संक्षिप्त रूप से परिचय देना चाहूँगी ताकि आपको उत्तर वैदिक काल अच्छे से समझ में आए। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, जो आपकी सिंधु घाटी सभ्यता उसके पतन के बाद वैदिक काल का प्रारंभ होता है। और जो वैदिक काल है यह है 1500 से 600 ईसा पूर्व तक चलता है। और वैदिक काल को भी दो भागों में विभाजित किया गया है, वह आपके ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल। तो जो ऋग्वैदिक काल है यह है 1500 से 1000 ईसा पूर्व का काल था। और जो ऋग्वैदिक काल है इसके बारे में हम ऋग्वेद से ही जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। उसके बाद आता है उत्तर वैदिक काल। तो जो उत्तर वैदिक काल है इसका समय है 1000 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व है। तो इन दो कालों में वैदिक काल को विभाजित किया गया है और समझने की कोशिश की गई है। अब देखिएगा आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि भाई जो ऋग्वैदिक काल है और जो उत्तर वैदिक काल है इनको दो भागों में बांटने की कहाँ ज़रूरत पड़ी थी। तो इसमें जो मेन जो रीजन है वो ये है कि जो 1000 ईसा पूर्व है उसमें क्या हुआ कि लोहे का प्रारंभ हो गया था। तो भारत में लोहे की शुरुआत कब से मानी गई है? 1000 ईसा पूर्व से। और इससे क्या है कि लोहे के लोहे की खोज से क्या हुआ कि बहुत ज़्यादा परिवर्तन आए थे, कृषि में भी आए थे और आपके इसमें औजारों में भी आए थे। तो बहुत ही बड़े स्तर पर समाज में देख लो, चाहे आर्थिक व्यवस्था में देख लो, चाहे धार्मिक व्यवस्था में देख लो, बहुत ज़्यादा परिवर्तन आए थे। तो ऋग्वैदिक काल में और उत्तर वैदिक काल में दोनों में यहाँ से जो अंतर है वो प्रारंभ होता है। तो देखिएगा, पढ़ते हम उत्तर वैदिक काल के बारे में। तो देखिएगा, ऋग्वैदिक काल के बाद के काल को उत्तर वैदिक काल कहा गया है। और इसका समय क्या था उत्तर वैदिक काल का? 1000 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व है, ठीक है ना। और जो महत्वपूर्ण जो परिवर्तन आया था उत्तर वैदिक काल में वो ये था कि लोहे का प्रारंभ। और लोहे का जो प्रारंभ है उससे क्या हुआ कि औजारों में तो वृद्धि हुई हुई, और जो ये ठोस धातु है इसे क्या है कि औजारों में तो वृद्धि हुई हुई, उसके साथ ही साथ कृषि में बहुत ही व्यापक स्तर पर वृद्धि हुई थी। अब क्या है, पहले ऋग्वैदिक काल में क्या था कि जो कृषि थी वह गौण व्यवसाय था, पशुपालन मुख्य व्यवसाय था। अब देखिएगा जो कृषि है वो दो तरह की होती है, एक तो जीवन निर्वाह के लिए, एक अधिशेष कृषि। तो जीवन निर्वाह के लिए मतलब कि भाई अब अपना काम चल जाए, सुबह शाम का खाना मिल जाए, बस ये होता है। और अधिशेष कृषि जिसमें खा पी के अच्छे से मतलब अपना व्यवसाय करने के लिए भी बच जाए अनाज, वो होती है अधिशेष कृषि, ठीक है ना। तो अब क्या हुआ कि उत्तर वैदिक काल में सबसे बड़ी जो महत्वपूर्ण जो उपलब्धि थी वो ये थी कि लोहा आया और लोहे से क्या हुआ कि कृषि कार्यों में उन्नति हुई और फसलें और अनाज है वो बढ़ा और लो, लोग बाग है वो अब अमीर होने लगे थे। उनके पास अब खाने के बाद अनाज बचने लगा था। इससे क्या हुआ कि उनके समाज में भी वृद्धि, उसकी उनकी जो सामाजिक प्रतिष्ठा थी उसमें भी वृद्धि हुई और धार्मिक व्यवस्था में भी वृद्धि हुई। और इससे क्या हुआ कि क्षेत्रफल भी, जैसे राजा राजा में भी, राजा की शक्तियों में, अधिकारों में भी वृद्धि हुई और उनका जो विस्तार था, साम्राज्य विस्तार था, वह भी बढ़ा। और इससे क्या हुआ कि अब जो कबीला थे वो कबीलाओं ने भी अपना क्या हुआ, आकार बढ़ाया और राजा के अधिकारों में वृद्धि हुई। राजा का पद है वह वंशानुगत हुआ। तो ये सारे चेंजेस आपके आते हैं ऋग्वैदिक काल से उत्तर वैदिक काल में, ठीक है ना। आप देखिएगा भारतीय इतिहास के उस काल में जिसमें सामवेद, यजुर्वेद तथा अथर्ववेद एवं ब्राह्मण ग्रंथों, आरण्यों की रचना हुई, इसी को क्या कहा गया, उत्तर वैदिक काल कहा गया, ठीक है ना। अब देखिएगा उत्तर वैदिक काल को जानने के लिए स्रोत क्या क्या हमारे पास, चित्रित धूसर मृदभांड तथा लौह उपकरण। अब देखिएगा सबसे पहले हम पढ़ेंगे पुरातात्विक स्रोतों के बारे में। तो पुरातात्विक स्रोत में है अतरंजी खेड़ा। तो सर्वप्रथम लौह उपकरण अतरंजी खेड़ा से ही प्राप्त हुए हैं तथा यहाँ से सर्वाधिक लौह उपकरण प्राप्त हुए हैं। यहाँ से प्राप्त लौह उपकरण हमें उत्तर वैदिक काल की जानकारी प्रदान करते हैं। अब देखिएगा साहित्यिक स्रोत। तो साहित्यिक स्रोत में क्या थे, ऋग्वेद को छोड़ के जितने भी हमारे वेद हैं वो और ब्राह्मण ग्रंथ, आरण्यक, उपनिषद, ये सारे के सारे उत्तर वैदिक काल की जानकारी हमें प्रदान करते हैं। तो देखिएगा सामवेद, इसमें ऋग्वैदिक मंत्रों को गाने योग्य बनाया गया है। अब अपन क्या है कि आगे सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, इन सब के बारे में हम आगे डिटेल से आपको बताएंगे। देखिएगा यजुर्वेद, इस वेद में यज्ञों की विधियों का वर्णन मिलता है तथा यह कर्मकांडीय ग्रंथ है। अथर्ववेद, यह आर्य संस्कृति के साथ साथ अनार्य संस्कृति से भी संबंधित है। अतः इस वेद को पूर्व के तीन वेदों के समान महत्व प्राप्त नहीं है और इसे वेदत्रयी में शामिल नहीं किया गया है।
फिर अगला आता है ब्राह्मण ग्रंथ। इनमें यज्ञों के आनुष्ठानिक महत्व का उल्लेख है। ये कर्मकांडीय ग्रंथ हैं। चारों वेदों के अलग अलग ब्राह्मण ग्रंथ हैं। ये भी हम आपको आगे की वीडियोज़ में अच्छे से समझाएँगे। फिर अगला आता है आरण्यक। तो आरण्यकों की रचना एकांत अर्थात अरण्य अर्थात जंगल में हुई और इनका अध्ययन भी एकांत में ही किया गया। अगला आता है उपनिषद। तो उपनिषदों में ईश्वर तथा आत्मा के संबंधों की बात की गई है, जैसे परम ज्ञान, पराविद्या, सर्वोच्च ज्ञान अर्थात इस लोक से बाहर की बात की गई है। उपनिषद भारतीय दर्शन का मूल स्रोत है। उपनिषदों की रचना इस काल से ही शुरू हुई तथा मध्यकाल तक चली। देखिएगा वेद त्रयी तो वेद त्रयी में कौन कौन से वेद आते हैं? ऋग्वेद, सामवेद और यजुर्वेद। कई बार परीक्षा में पूछ लेते हैं कि वेद त्रयी में कौन से वेद आते हैं, वो आपके ऋग्वेद, सामवेद और यजुर्वेद। अथर्ववेद नहीं है। क्यों? क्योंकि उसमें अनार्यों की भी चर्चा की गई है। इन तीनों वेदों को मिलाकर वेदत्रयी कहा गया है। अब देखिएगा उत्तर वैदिक काल की विशेषताएं, अर्थात हम उत्तर वैदिक काल में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं आगे की वीडियोस में, वो देखिएगा पॉइंट कौन-कौन से। तो उत्तर वैदिक काल की विशेषताओं में उसके उत्तर वैदिक काल की राजनीतिक विस्तार, उत्तर वैदिक काल की अर्थव्यवस्था, धार्मिक व्यवस्था, उद्योग धंधे, सामाजिक स्थिति और सोलह संस्कार। तो इन सब के बारे में हम आगे के वीडियोस में आपको बताएंगे। इस वीडियो में हमने ओनली उत्तर वैदिक काल के बारे में सामान्य सी जानकारी प्राप्त करी है। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हमने उत्तर वैदिक काल के बारे में सामान्य सी जानकारी प्राप्त करी है और आगे के वीडियोस देखने के लिए आपको हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। तो प्लीज़ आप हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।